नमस्कार, आज हम Marginal Man की अवधारणा के बारे में जानेंगे। इसे समझने के लिए आप देखिए कि जब कोविड की वजह से लॉकडाउन लगा तो शहरों में कल कारखाने बंद होने लगे। बड़ी संख्या में कामगार मजदूर शहरों से अपने अपने गांवों को लौटने लगे। इससे दो बातें साफ साफ पता चलती हैं। पहली बात कि बड़ी संख्या में कामगार मजदूर आजीविका की तलाश में गांवों से शहरों में आते हैं, और दूसरी बात कि शहरों में जाकर भी ज़्यादातर मजदूरों के जीवन स्तर में कोई खास बदलाव नहीं होता है। वही रोज़ कुआं खोदने और रोज़ पानी पीने वाली हालत होती है मजदूरों की। अगर ऐसा नहीं होता और उनके पास कुछ जमा पूंजी होती और शहर में रहने का एक सामान्य सा प्रबंध भी होता तो वो गांव लौटकर न आते, बल्कि वहीं रहकर लॉकडाउन खत्म होने का इंतज़ार करते। कमोवेश यही स्थिति आर्थिक रूप से कमज़ोर उन प्रतियोगी छात्रों की भी है जो ग्रामीण परिवेश से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी कर अपने सपनों की तलाश में बड़े शहरों का रुख करते हैं। वर्षों नई परिस्थितियों में संघर्ष करते हैं, अंततः कुछ ही सफल होते हैं एवं बड़ी संख्या में अपने पुराने परिवेश में लौट जाते हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि बड़े शहरों का शहरी समाज छोटे गांवों के ग्रामीण समाज से कई मायनों में बिल्कुल भिन्न होता है। दोनों समाजों की बोलचाल की भाषा में अंतर होता है, उनके पहनावे में अंतर होता है, उनका खान पान और रहन सहन भी भिन्न होता है। जहाँ शहरी समाज के ज़्यादातर लोग ब्रांडेड और लग्जूरियस चीज़ों का उपभोग करते हैं, वहीं ज़्यादातर प्रवासी मजदूर और छात्र सामान्य चीज़ों का उपयोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते हैं। अतः व्यवहारिक रूप से शहरी समाज को उच्च वर्गीय एवं प्रभावी माना जाता है तथा ग्रामीण समाज को निम्न स्तर का माना जाता है। यही वो वजह भी है जिसके कारण ग्रामीण समाज में रहने वाले लोग अपने आप को शहरी समाज में स्थापित करने के लिए शहरों में प्रवास करते हैं। इसी प्रकार की परिस्थितियों का अध्ययन करने के उपरांत जब अमेरिका के महान समाजशास्त्री रॉबर्ट पार्क ने 1926 में Marginal Man की संकल्पना का प्रतिपादन किया तो बताया कि मार्जिनल यानी सीमांत व्यक्ति वह है जो मजबूरीवश या सामाजिक धारणा और विश्वास की वजह से दो बिल्कुल ही अलग समाज में रहता है या रहने को मजबूर होता है।
जिससे उसके ऊपर दो अलग एवं आपस में विरोधी सभ्यता एवं संस्कृति का प्रभाव पड़ता है। रॉबर्ट पार्क आगे अपने एक निबंध migration and the marginal man में यह समझाने की कोशिश करते हैं कि बहुत से लोग अपने आर्थिक और सामाजिक स्तर में सुधार के लिए निम्न स्तरीय समाज से उच्च स्तरीय समाज में प्रवास करते हैं, परंतु बहुत कम लोग अपने मंसूबे में कामयाब होते हैं। ज़्यादातर लोगों को प्रवास के दौरान भाषाई आधार पर, जीवन स्तर के आधार पर या फिर उनके विश्वास, धर्म और जाति के आधार पर भेदभाव का सामना करना पड़ता है। साथ ही प्रवास के दौरान नए समाज में अपने आप को ढालने के चक्कर में उनके ऊपर नए समाज का ऐसा प्रभाव पड़ता है कि अब उन्हें उनका अपना पहले वाला समाज भी अपनाने से इनकार कर देता है। ऐसी स्थिति में वो कहीं के नहीं रहते और स्वयं की पहचान खो जाने की वजह से निराशा से घिर जाते हैं। रॉबर्ट पार्क की marginal man theory में यही लोग सीमांत व्यक्ति हैं। Uppcs pre 2020 का एक प्रश्न की सीमांत व्यक्ति की संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया, तो सही उत्तर होगा option A Robert E Park. धन्यवाद।